Hello friends, welcome on cook with N D. तो आज मैं लेकर आई हूँ soyabean यानी soya chunks की रेसिपी। बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है, इतनी टेस्टी बनेगी कि आप मटन और चिकन खाना भूल जाएंगे। तो चलिए इसे बनाना कैसे है देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने पैन में पानी को गर्म कर लिया है। अब इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा नमक। यहाँ पे मैंने एक कप लिया हुआ है सोयाबीन्स। अब इसे मैं ढक के पंद्रह मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ दूंगी। तो जब तक हमारा soyabean तैयार होता है तब तक हम मसाला रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने पैन में एक टेबलस्पून तेल ऐड किया है। मैंने राई का तेल लिया है, आप चाहे तो मीठा तेल ले सकते हैं। राई के तेल में बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे जीरा, तेज पत्ता, दालचीनी और एक लौंग, कड़ी पत्ता। इसी के साथ ऐड करेंगे अदरक और लहसुन। ऐड करेंगे एक बड़ा कटा प्याज, एक टमाटर, थोड़े से काजू ऐड कर देंगे। अगर आपके पास काजू ना हो तो मगज की भी या फिर आप स्किप कर सकते हैं। एक टेबलस्पून तिल डाल देंगे और इसे मैं तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने दूंगी। तो इसे मैंने भून लिया है तीन से चार मिनट के लिए। अब ये तैयार है, इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं हम। तो पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब हमें इसे पानी में से निकाल लेना है अच्छे से निचोड़ कर। तो मैंने सभी मसालों को इसमें ले लिया है। आप चाहे तो खड़े मसालों को आप निकाल के भी इसे पीस के ले सकते हैं। मैं खड़े मसालों के साथ ही इसे पीसूंगी। और अब मैं इसमें ऐड करूंगी, यहाँ पे मैंने मलाई लिया हुआ है, थोड़े से दूध के साथ है ये, इसमें डाल देंगे। घर की फ्रेश मलाई हमें लेनी है। अगर आपके पास फ्रेश मलाई ना हो तो आप बाहर से भी ले सकते हैं। अब इसे ग्राइंड कर लेना है। मसाला पीस के तैयार कर लिया है। चलिए सब्जी बनाएं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई में एक चम्मच तेल ऐड कर दिया है ताकि मैं soyabean को अच्छे से इसमें फ्राई कर लूँ पहले, ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए और इससे हमारी सब्जी और टेस्टी बनेगी। इसे मैं चलाते हुए पका लूँगी दो से तीन मिनट तक। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं soyabean को अब हम निकाल लेंगे। तो इसी कढ़ाई में मैं सब्जी बनाऊंगी। यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच तेल ऐड कर दिए हैं कढ़ाई में। अब हमें ग्राइंड किया हुआ मसाला इसमें ऐड करना है। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करके डाल देंगे।
अब हमें इसमें ऐड करना है मसाला। सबसे पहले ऐड करेंगे वन फोर टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार। मिक्स कर लेंगे। मसालों को हम पकने देंगे लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए। तो सभी मसाले अच्छे से पक चुके हैं। अब हमें इसमें ऐड करना है soyabean. अब ऐड करेंगे इसमें गरम मसाला हाफ टी स्पून, कसूरी मेथी ऐड करेंगे वन टीस्पून, हरा धनिया। अब ऐड करेंगे हम पानी। तो अब मैं इसे पकने दूंगी सात से आठ मिनट के लिए लो फ्लेम पर। तो सोयाबीन सब्जी अब हमारी बनके तैयार है। तो चलिए गर्मा गर्म इसे सर्व करें। तो लीजिए soyabean ki sabji बनके तैयार है। आपने देखा इसे बनाना बहुत आसान था, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे सर्व करें रोटी, पूरी, पराठा, नान या फिर राइस के साथ, बहुत ही अच्छा लगेगा। आप इसे लंच के लिए, डिनर के लिए भी बना सकते हैं, टिफ़िन के लिए भी बना के दे सकते हैं। तो अगर आप लोगों को मेरी ये soyabean recipe पसंद आई हो तो cook with ND को सब्सक्राइब करें इसी तरह की और रेसिपीज़ के लिए, और मेरे वीडियोस को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिए। Thank you for watching.